क्वेश्चन नंबर पाँच, क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही हैं? तो क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए कह रहा है क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही है। तो पहले हम एक वर्ग प्रिज्म बना लेते हैं। देखिए वर्ग प्रिज्म किसको कहते हैं, देखिए पहले एक हम तो वर्ग प्रिज्म देखिए किस तरह बनेगा, ठीक है। देखिए ये होता है वर्ग प्रिज्म, ठीक है। और घन, घन देखिए किस तरह हम बनाएंगे। घन का प्रत्येक भुजा क्या होता है, बराबर यानी वर्गाकार होता है। सभी भुजा, सभी फलक यानी घन का क्या होगा, वर्गाकार होगा, ठीक है। तो देखिए ये हो गया वर्ग प्रिज्म, ठीक है। ये क्या हुआ, वर्ग प्रिज्म, और ये हुआ घन, ठीक है। अब देखिए दोनों में अंतर, तो कह रहा है क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही हैं। तो वर्ग प्रिज्म में देखिए ये आधार हुआ, ठीक है, और ये भी आधार हुआ, ये भी आधार हुआ। तो यानी वर्ग प्रिज्म में आधार जो है कैसा होता है, वर्गाकार, ठीक है, वर्गाकार। जो नीचे और जो आधार हुआ, देखिए दोनों आधार हुआ इसका, तो दोनों कैसा होता है, वर्गाकार। लेकिन इसका जो और फलक है देखिए ये वर्गाकार हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर वर्गाकार होगा तब तो हम घन कहेंगे इसको, लेकिन जिस देखिए ये भुजा जो है वर्गाकार हो भी सकता है, नहीं भी। तो अभी देखिए ये वर्गाकार नहीं है, आयताकार है, ठीक है। ये कैसा है देखिए आयताकार है, तो ये घन नहीं होगा, यानी घनाभ। ये कैसा हुआ, घनाभ के जैसा, ठीक है। तो वर्ग प्रिज्म घनाभ भी हो सकता है। अगर देखिए ये भुजा भी इसी के जैसा हो जाता, ठीक है। देखिए वर्ग प्रिज्म को हम इसको भी वर्ग प्रिज्म कहेंगे क्योंकि तो वर्ग प्रिज्म घन हो सकता है, सभी स्थिति में घन नहीं हो सकता है, यानी घनाभ भी हो सकता है। देखिए तो ये दोनों भुजा यानी ये दोनों फलक देखिए आयताकार है। तो वर्ग प्रिज्म हम किस तरह पहचानेंगे, बस आधार जो है वर्गाकार होता है, ठीक है, यानी और सब जो फलक है वो किसी भी आयताकार भी हो सकता है या वर्गाकार। अगर और फलक वर्गाकार होगा तो उसको घन कहेंगे, लेकिन अगर देखिए ये दोनों फलक अगर वर्गाकार होता तब तो हम घन कहते हैं, लेकिन देखिए अभी आयताकार है तो इसको हम क्या कहेंगे, घनाभ, ठीक है। बस मेन चीज वर्ग प्रिज्म में क्या है कि आधार जो है ये दोनों आधार वर्गाकार हमेशा होता है, ये दोनों कभी भी आयताकार नहीं होगा इसका आधार, ठीक है। और घन में देखिए सभी फलक कैसा है, सभी फलक इसका वर्गाकार है, ठीक है। सभी फलक देखिए वर्गाकार यानी सभी फलक का क्षेत्रफल बराबर होता है, ठीक है। तो घन को हम या तो घन भी बोल सकते हैं या वर्ग प्रिज्म भी बोल सकते हैं, क्योंकि देखिए इसमें भी देखिए आधार हो गया दोनों, ये आधार हो गया और ये आधार दोनों वर्गाकार है, ठीक है। और दोनों फलक भी इधर इधर वाला देखिए ये भी कैसा है, वर्गाकार है। तो इसको हम वर्ग प्रिज्म और घन दोनों बोल सकते हैं। घन को वर्ग प्रिज्म बोल सकते हैं, लेकिन वर्ग प्रिज्म को हम सिर्फ घन कहेंगे ये नहीं हो सकता है, क्योंकि वर्ग प्रिज्म जो है वो घन या घनाभ दोनों हो सकता है, ठीक है। अगर ये दोनों फलक जो है आयताकार हुआ तो इसको हम घनाभ बोलेंगे। अगर ये दोनों फलक अगर इसके जैसा हो गया वर्गाकार, देखिए आधार तो वर्गाकार होता ही है, बस ये दोनों जो फलक है इसको हमें देखना है, ठीक है, साइड वाला। अगर ये दोनों हो गया वर्गाकार तब तो इसको हम घन बोलेंगे वर्ग प्रिज्म को, लेकिन अगर आयताकार हो गया तो इसको क्या बोलेंगे हम, घनाभ। यानी वर्ग प्रिज्म एक घनाभ भी हो सकता है या घन भी, ठीक है, लेकिन वर्ग प्रिज्म को सिर्फ घन नहीं बोलेंगे, लेकिन घन को हम वर्ग प्रिज्म बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही है, तो हम लिखेंगे नहीं। इसका आंसर हम क्या देंगे, नहीं, यानी एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही नहीं है, तो इसका आंसर नहीं हो गया। और क्या देंगे, क्योंकि क्योंकि एक वर्ग प्रिज्म क्योंकि एक वर्ग प्रिज्म घनाभ भी हो सकता है, ठीक है। यानी वर्ग प्रिज्म को हम, यानी वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही नहीं है तो नहीं लिखेंगे, क्योंकि एक वर्ग प्रिज्म घनाभ भी हो सकता है। देखिए अगर उसका अन्य जो फलक है वर्गाकार हुआ तभी वह घन होगा। एक वर्ग प्रिज्म घन के जैसा एक ही घन और वर्ग प्रिज्म एक ही होगा अगर इस तरह का हुआ तो। लेकिन जब इसका और दोनों जो फलक है वो अगर आयताकार हुआ तो इसको हम क्या बोलेंगे, घनाभ। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। देखिए बस हमें इतना लिख लेना है इसमें, ये तो बस इतना आपको समझाने के लिए था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः, निम्नांकित में पिरामिड और प्रिज्म को पहचानिए। तो हमें यहाँ पे देखिए कुछ चित्र दिया हुआ है जिसमें हमें क्या पहचानना है, पिरामिड और प्रिज्म को। यानी देखिए ए बी सी डी, इसमें से हमें पहचानना है कि कौन सा पिरामिड है और कौन सा प्रिज्म है। तो क्वेश्चन नंबर छः को समझने के लिए देखिए हमें इसको पहले समझना होगा, ठीक है। एक बहुफल बहुफलक ठोस को प्रिज्म कहा जाता है, ठीक है। एक बहुफलक ठोस को क्या कहा जाता है, प्रिज्म। यदि उसका आधार और ऊपरी सिरा सर्वांगसम बहुभुज हो तथा उसके पार्श्व फलक समानांतर चतुर्भुज हो। अब देखिए प्रिज्म किसको कहते हैं, तो यहाँ पे देखिए हम चित्र से समझ में आ जाएगा। तो प्रिज्म में कह रहा है कि ऊपरी सिरा और उसका आधार, तो देखिए आधार और ऊपरी सिरा एक जैसा होना चाहिए। देखिए नीचे देखिए इसका आधार और ऊपरी सिरा सर्वांगसम, यानी दोनों देखिए एकदम बराबर लग रहा है, ठीक है। बहुभुज हो तथा उसके पार्श्व फलक समानांतर चतुर्भुज हो। अब देखिए उसके पार्श्व फलक यानी साइड में जो है ये कैसा होना चाहिए, समानांतर चतुर्भुज। तो देखिए ये देखिए ये जिस तरह से हम कलम देखिए चला रहे हैं, ये हो गया इसका समानांतर चतुर्भुज। देखिए ये वाला भाग पार्श्व फलक यानी जो साइड में रहता है, पार्श्व मतलब साइड में, ठीक है। तो ये कैसा होना चाहिए, समानांतर चतुर्भुज, ठीक है। तो देखिए ये है समानांतर चतुर्भुज, तो ये प्रिज्म कहलाएगा। इसमें भी देखिए उसका आधार और ऊपरी सिरा सर्वांगसम बहुभुज हो, तो देखिए आधार हो गया इस तरह से त्रिभुजाकार प्रिज्म है, तो ये प्रिज्म ही हुआ। तो देखिए आधार और उसका ऊपरी सिरा देखिए दोनों त्रिभुज जैसे मतलब सर्वांगसम में बराबर है, ठीक है। ये होना चाहिए ऊपरी सिरा और आधार क्या होना चाहिए, सर्वांगसम बहुभुज। तो देखिए ये बहुभुज मतलब अनेक भुजा वाला, तो देखिए यहाँ से ये भी तो ऊपर वाला भाग और ये इसका आधार वाला भाग, दोनों सर्वांगसम बराबर दिख रहा है। और साइड वाला यानी पार्श्व फलक, देखिए ये होना चाहिए समानांतर चतुर्भुज, इस तरह से देखिए ये वाला देखिए भाग, ये समानांतर चतुर्भुज है दोनों तरफ, देखिए यहाँ से यहाँ इस तरह से, ठीक है। ये हो गया पार्श्व फलक। और ये सब होता है पिरामिड। देखिए प्रिज्म इस तरह का हो गया पिरामिड, जिसमें कि वो आधार और ऊपरी सिरा सर्वांगसम नहीं हो और उसके पार्श्व फलक समानांतर नहीं हो, ठीक है। इसमें हम नहीं लगा देंगे तो वो हो जाएगा पिरामिड। देखिए ये सब पिरामिड है, तो अब तो हम पहचान चुके, मतलब समझ चुके हैं। तो अब आइए क्वेश्चन में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर छः का ये देखिए, निम्नांकित में पिरामिड और प्रिज्म को पहचानिए। तो देखिए यहाँ पे आधार और ऊपरी सिरा एक जैसा नहीं है, तो ये क्या हो गया, पिरामिड। इसको हम लिख देते हैं, देखिए यहीं पे आंसर पिरामिड, ठीक है। बस हमें आधार और ऊपरी सिरा को देख लेना एक जैसा होगा, और उसका पार्श्व फलक अगर समानांतर चतुर्भुज होगा तो प्रिज्म होगा। तो देखिए इसमें भी ऊपरी सिरा और आधार एक जैसा नहीं है, तो ये भी क्या हुआ, पिरामिड ही हुआ बी में भी। तो इसको भी हम लिख देते हैं पिरामिड। अब देखिए सी में, तो सी में देखिए आधार त्रिभुज जैसा है, इसका ऊपरी सिरा भी त्रिभुज जैसा है, तो ये तो हो गया सर्वांगसम यानी बराबर। अब इसका पार्श्व फलक देखते हैं कि समानांतर चतुर्भुज है कि नहीं। तो देखिए ये वाला, तो देखिए ये समानांतर चतुर्भुज है एकदम, ठीक है। समानांतर चतुर्भुज का क्या होता है, ये दोनों भुजा बराबर और समानांतर, ठीक है, यानी सामने का भुजा क्या होना चाहिए, बराबर और समानांतर। तो देखिए है, और इसका ये पार्श्व फलक ये भी देखिए समानांतर चतुर्भुज है, ठीक है। तो ये क्या है, प्रिज्म। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं प्रिज्म, ठीक है। अब देखिए डी में, तो डी में डी में भी देखिए इसका आधार यहाँ से यहाँ, यहाँ से इस तरह से आधार और ऊपरी सिरा देखिए दोनों एक जैसा लग रहा है। देखिए इसमें भी एक दो तीन चार पाँच छः भुजा है, इसमें भी एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये तो मिल गया। अब देखिए इसका पार्श्व फलक देख लेते हैं समानांतर चतुर्भुज है कि नहीं। तो देखिए ये वाला इसका पार्श्व फलक ये वाला है, देखिए इधर यानी सतह, पार्श्व सतह, फलक को सतह बोलते हैं, ठीक है। तो ये समानांतर चतुर्भुज है, और इधर भी देखिए ये भी क्या है, समानांतर चतुर्भुज। तो ये भी देखिए प्रिज्म हुआ, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रिज्म, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छः भी हम इस तरह से हल कर लेंगे।
तो पूरा बुक देखिए आज ख़त्म हो चुका है। Class 8 का Bharti Bhavan का पूरा बुक इसके साथ ही हम ख़त्म कर चुके हैं। ये अंतिम ही क्वेश्चन था, ठीक है, अंतिम चैप्टर था ये, दिव द्विमीय द्विमीय एवं त्रिविमीय की प्रस्तुति, ये अंतिम चैप्टर था। तो इस तरह से ये पूरा बुक आप मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। Class 8 Bharti Bhavan का प्लेलिस्ट बना हुआ है चैनल में, प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से पूरा वीडियो, इस किताब का एक एक वीडियो, मतलब एक एक क्वेश्चन का वीडियो बना हुआ है, तो वहां से आप देख सकते हैं। धन्यवाद।